Hello students, you are welcome to Preparise Online Classes. Students, आज का जो हमारा topic है, वो mathematics से related है, जो topic है, वो है profit and loss. Profit and loss, आप बच्पन से पढ़ते आ रहे हैं कि यह ममा मुझे इसमें इतना फाइदा हुआ, आज मैंने यह किया था, तो मुझे इतना फाइदा हुआ, आज मैंने इतना फाइदा आप गेम खेल रहे थे, उसमें इतना घाटा हुआ, मतलब इतना लॉस हुआ, तो यह profit और लॉस है क्या चीज़? वो तो simple सी normal, जो day-to-day life routine में, जो simple सी language यूज करते थे, वो वैसा था, लेकर mathematics में, जो profit है और loss है, वो क्या चीज़ है? profit and loss समझने के लिए सबसे पहले हमको पतावना चीज़ है, कि cost price क्या होते हैं, किसी चीज की, क्रे मुले क्या होता है? और उसका selling price क्या होता है? विक्रे मुले क्या होता है? विक्रे मुले वो जिसमें हम समान को बेजते हैं, cost price क्या होता है? जिसमें हम समान को खरीदते हैं, और selling price होता है जिसमें हम समान को बेजते हैं, और हम बात करते हैं profit and loss की, उसमें profit क्या होता है? जब हम किसी समान को सस्ता खरीदते हैं, और महिंगा बेच देते हैं, तो SKW जादा होगा, और CP कम होगा, तो हमें profit होगा, loss क्या होता है, loss होता है जब हम महंगा समान खरते हैं और सस्ता बेच देते हैं, तब हमको loss होता है, अब हम बात करते हैं profit की और loss की, जैसे बाकी questions हैं, mathematics में से solve वोने वाले हैं, वो questions है profit percent and loss percent से related profit percent कैसे निकालते हैं और loss percent कैसे निकालते हैं यह हमको पता होना चाहिए profit percent निकालने का formula हमें पता है क्या होता है profit upon cp into 100 and loss percent निकालने का formula होता है loss upon cp into 100 loss percent निकालने का formula होता है loss upon cp into 100 अब profit percent और loss percent के questions देखते हैं कैसे solve करते हैं मानके चलिए कि एक लड़के ने 25 रुपीज के pen खरीदे 25 रुपीज का पैन खरीदा और बेच दिया उसने 30 रुपे का तो हम देखें sp ज्यादा है तो इसका मतलब हमें क्या हुआ profit profit 30-25 तो 5 रुपीज का profit हुआ अब आगे देखते है profit percent कैसे निकालेंगे p percent कैसे निकालेंगे वह था है formula p upon hundred into p upon cp into hundred profit हुआ 5 रुपीज का cp 25 into hundred यूज करेंगे अगर हम देखें तो profit कितने percent का हुआ उसको 20 percent का अगर सेम बैसे loss percent का question देखते हैं अगर एक लड़के ने 25 रुपीज का pen खरीदा और बेच दिया उसने 30 रुपीज का तो loss कितना हुआ उसको इसको loss हुआ 30 minus 25 5 रुपीज का तो loss percent का formula loss percent का formula हुआ 5 upon 25 into hundred बात वही है लेकिन इसमें loss हुआ इसको कितने percent का 20 percent का loss हुआ तो यह जो questions है profit percent निकालने वाले या loss percent निकालने वाले वह questions असानी से इन formula से solve हो सकते हैं next question आ जाता है थोड़ा सा competitive exam से later जो questions हैं इस तरह से आते हैं जिसमें एक आदमी जो है 11 oranges खरीद रहा है और कितने रुपे के 10 रुपे के खरीद है और 10 oranges बेच रहा है 11 rupees के तो इसको profit हो रहा है कि loss हो रहा है इसके formula यूज करेंगे purchases purchases कितने हैं इसके और selling sales कितने है 11 oranges खरीदे 11 oranges खरीदे 11 oranges for rupees 10 और बेचे के तरह 10 oranges for rupees 11 अगर हम simple इसको जब पहले तो हम इस तरह से question को लिख लिया करेंगे statement की form में जब हम जैसे जैसे बारे practice होती जाती है तो percentage profit जो है इसको अगर हम यह बीच वाला मिटा दें तो हमारे 11 into 11 minus 10 into 10 upon 10 into 10 into 100 अगर आप इसको देखे 121 minus 100 upon 100 into 100 तो आपके पास आदेगा 21% तो profit कितना हुआ इसको 21% का क्योंकि value जो है वो positive में है अगर value positive में होगी तो जिसकी value है वो profit में है इसको हम profit count करते है next question देखते है next question में क्या है अगर कोई एक लड़का या एक लड़का 8 pen खरीता है 9 रुपे में 8 pence for 9 रुपीज और आप बेच देता है 9 pence को रुपीज है 8 में 9 pence को बेच देता है रुपीज 8 में तो उसको क्या हो रहा है profit हो रहा है कि loss percent हो रहा है यह हमें परसेंट क्योंकि value minus में आ रही है इसलिए लड़के को क्या हुआ loss हुआ loss percent जो है minus 20.98 percent आ रही है अब next question देखते हैं dishonesty of the dealer dealer जब बात करते हैं कि हम यह जो समान है हम आपको same rate पर बेच रहे हैं जितने का हमने है खुद खरीदा है तो उसमें क्या होता है जो dealer होता है maximum जूट बोलने की कोशिश करता है उसमें वह कहीं न कहीं अपना profit जो है वह रख लेता है तो एक चलिए कोई एक dealer है वो एक kilo weight की जगा कोस्ट प्राइज के में यूज़ कर रहा है और जो प्राफिट है वह पूरा एक पसंट के लिए उसका यूज़ कर रहा है पुरे एक kilo के के लिए यूज़ कर रहा है तो इसके लिए हम पता होना चीए percentage percentage gain कितना है इसमें percentage gain का formula हम को पता आने चीए error upon true value minus error true value minus error into 100 या फिर true weight minus false weight upon false weight into 100 अगर हम देखें मैंने आपको कहा कि उसने एक true weight कितने है true weight हमको पता है 1000 ग्राम है और false weight कितने है 960 ग्राम वो क्या यूज कर रहा है 960 ग्राम यूज कर रहा है हम percentage gain का formula यूज करते है एरर कितनी आगी 40 की आएरर है क्योंकि true weight 1000 minus 960 करें 40 false weight कितने है 960 into 100 solve करते हैं इसको आपके बास जो value है वो आ जाएगी 4 hole 1 upon 6% तो इस तरह से अगर ऐसा question है कोई भी कि डिसनेस्टी जिसमें जो weight के according जो है यूज हो रही है dealer के द्वारा तो आप ये वाला formula जो है असानी से यूज करके जो percentage है जो उसकी gain की profit के percentage है उसको आसानी से आप निकाल सकते हैं नेक्स्ट एक question और है जिसमें grosser जो है वो profit तो पहले भी कमा रहा है लेकिन फिर हेरा फेरी करके वेट में हेरा फेरी करके और ज्यादा से ज्यादा profit कमाने की कोशिश कर रहा है अग्रोसर सेल्स अग्रोसर युबफ़सर और भी कि यु जद्ट अंत 10% उब्ध़सर अवेट अब वेट विच इस लेस्ट विच इस 20 परसेंटेज गें इसके लिए अगर ऐसा कोश्चन आता है उसके लिए एक फॉर्मूला है परसेंटेज गें निकालने का परसेंटेज गें निकालने का एक फॉर्मूला है वह है परसेंटेज प्रॉफिट प्लस परसेंटेज लेस्ट इन वेट अपन हंड़ मारीस परसेंटेज लेस्ट इन वेट इंटू अगर कोई इस तरह का कोई question आता है आपने यह फॉर्मूला है परसेंटेज प्लस प्रसेंटेज लेस्टेज लेस्ट इन वेट इन ट्योंटेज यह आगया आपके बास 30 ऑपाउन 180 इंटो 100 जब आप सॉल्व करेंगे इसको आपके बास वैलिव आ देगी 37.5 परसेंट तो आपने देखा किस तरह की कॉश्चन में इस तरह की कॉश्चन में जो ग्रोसर है वह 10 परसेंट पहले ही बेनिफिट ले रहा है गें प्रॉफिट जो पहले कमा रहा है लेकिन वह तो हमारा प्रॉफिट और लॉस उसके कुछ कॉश्चन जो थे वह आज के लिए इतने ही बाकी जो रिमेनिंग कॉश्चन है वह आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रवाइड कर दिये जाएंगे थैंक यू